अब हमरे मन देखब कि ओल के कैसे लगाए के। ओल के लगाए के लगिन इकर ले माटी कैसन रहे के चाही। ओल के लगाए के लगिन बढ़िया पानी निस्कैया बलुई दोमट माटी बेस रहेल। इकर में कंपोस्ट और जैविक माइंद कर प्रयोग करके सोब नियर से माटी के बढ़िया करके तभे खेती करूं। इकर उन्नत प्रभेद है गजेंद्र, विधान, कुसुम और श्री पद्या। इगर लगाए विधि कैसन है सके जानू। 40 सेंटीमीटर घास और गाढ़ा कोड़ के उकर में ऊपरे कर माटी, गोबर माइंद और उर्वरक मिसाए के गाढ़ा के भर देवे। लगाए के लिए 500 ग्राम वजन कर बिहिन के 0.15% कार्बेंडाजिम और 0.10% मिथाइल डेमोटिन से बिहिन कर के दवाई कर के तले इके लगाओ। बड़ आकार कर बिहिन के यदि काट के लगाल जाते तो ध्यान रखे गोइठ यह है कि सोब कर काटल भाग के शीर्षस्य कालिका कर कुछ अंश जरूर रहे चाहिए उकर में। अब इके लगाए कर बेरा कैसन है, अगर पटाल भुई है मार्च और मई में, बगैर पटाल भुई है तो जून से जुलाई में लगाए देख चाहिए। बिहिन लगाए कर दूरी, इकर दूरी रहे चाहिए 60 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर। और माइंद कर प्रयोग कितना करे चाहिए, प्रति गाढ़ा में 140 क्विंटल प्रति हेक्टर, गोबर माइंद के 20 से 25 टन प्रति हेक्टर, नेत्रजन के 100 किलोग्राम, स्फुर के 60 किलोग्राम और पोटास के 80 किलोग्राम देख चाहिए। स्फुर पूरा मात्रा और नेत्रजन और पोटास कर आधे आध मात्रा के लगाए बेरा और बाचल आधा भाग के दो धाव कर देव, दो धाव लगाए देव 30 से 35 दिन में और 60 से 75 दिन कर बादे। बाकी बाद में माटी के चघाए बेरा देवे। पटाक कर कैसन जरूरत है, जैसन जरूरत हो उसने ही इके पटाक चाहिए। अब इतना तो केर ही रोरे मन, इकर से ओल कर उपज रोरे के भेटाई 50 से 60 टन प्रति हेक्टर। तो चलो ओल तो लगाए ले रही रोरे, अब इकर से बढ़िया तियन खाओ, मसालादार और अचार बनाए के खाते रहो।